नमस्कार, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों, आपसे जुड़ी हुई जानकारी है, एक और बड़ी भर्ती आने वाली है भाई। जैसे कि आप सभी को पता है कि एचसीएस का एग्ज़ाम हुआ है दो दिन पहले और फिर से हम आपके लिए एक और बड़ी जानकारी लेकर आए हैं। और दोस्तों, बस यही कहूँगा, अगर पोस्ट एक है, दो है, चार है, दस है, अगर आपने तैयारी की है तो वो पोस्ट भी आप छीन सकते हैं अपनी मेहनत से, वो प्राप्त कर सकते हैं, आपको कोई नहीं रोक सकता। दुनिया की कोई बड़ी ताकत नहीं है जो उसको आपसे छीन ले भाई। अगर आपने मेहनत के लगन से तैयारी की है तो हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन होगा, चाहे वैकेंसी ज़्यादा हो या कम हो। तो फिर से बड़ी जानकारी है, बहुत ज़्यादा वैकेंसी तो नहीं है, लेकिन पचानवे पोस्ट हैं और सुनहरा मौका है बड़ा अफसर बनने के लिए। इसमें जो आपकी पोस्ट है भाई, ये एचसीएस की भर्ती है भाई। इसमें आपकी कौन कौन सी पोस्ट है देख लेते हैं, तेरह एचसीएस की है भाई, बाकी एलाइड सर्विस नायब तहसीलदार की हैं, एचपीएस आदि, बीडीपीओ यानी एईटीओ वगैरह, मतलब कि बहुत ज़्यादा तो नहीं है लेकिन अच्छी खासी बड़ी पोस्ट मैं कह सकता हूँ। और दोस्तों जज्बा होना चाहिए, नौकरी आप प्राप्त कर सकते हैं और ये मौका आपके हाथ से नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि अभी जो एचसीएस का एग्ज़ाम हुआ था उसमें डेढ़ लाख बच्चों ने आवेदन करे थे, लेकिन वो यानी कि एग्ज़ाम कितने दे पाए, केवल सत्ताईस परसेंट, बाकी एबसेंट थे भाई। तो ऐसा हो जाता है कई बार, यानी कि कई बार ऐसा होता है कि पोस्ट दो होती हैं, चार होती हैं, दस होती हैं और उनको देखकर जो कैंडिडेट है वो यानी कि आवेदन नहीं कर पाते, जिसकी वजह से जब एग्जाम होता है तो कई बार यानी कि पोस्ट वैकेंट भी रह जाती है। जैसा कि एच एस एस सी की एक दो बड़ी भर्तियों में हुआ कि वो पोस्ट निकालते लेकिन वो पोस्ट यानी कि वैकेंट मान ली जाती है। अभी यानी कि कुछ दिन पहले एक नोटिस आया था कि भाई कोई व्यक्ति या कैंडिडेट उनसे संबंधित नहीं मिला तो वो पोस्ट आपकी वैकेंट रख दी गई, यानी कि एच एस एस सी की तरफ से नोटिस आया था। ऐसा हो जाता है कई बार, क्योंकि जो युवा है कम पोस्ट को देखकर आवेदन नहीं करते हैं, लेकिन कोई भी कैसी भी कहीं भी पोस्ट निकले और आप तैयारी कर रहे हैं तो मौका छोड़ना नहीं है भाई।